Hey guys, welcome to my channel, this is Aman Parmar और आज मैं आपके लिए लाई हूँ Wow का foaming Face wash. तो चलिए अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। ये जो गाइस मैंने Face wash लिया है ये रोज़ वाला है, इसमें एक एप्पल वाला भी आ जाता है और अच्छा लगा मुझे, काफ़ी काफ़ी अच्छा लगा ये मुझे। तो मैंने सोचा कि तो मैं आपके साथ थोड़ा सा इसका review कर लूँ। लोकल मार्केट से मैंने परचेज़ किया है। ये कुछ इस तरह की इसकी कार्डबोर्ड पैकेजिंग है और इसमें सारी इसकी डिटेल वगैरह दी हुई है। फिफ्टी परसेंट इसमें मुझे एक्स्ट्रा मिला है तो ही इसकी बॉटल थोड़ी सी बड़ी है। तो गाइज़ ये जो Face wash है ये डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है और क्लींजिंग एंड टोनिंग केयर है for dull grimy patchy skin, suitable for all type of skin है। ये मेड इन इंडिया है गाइस, तो हमें अपने प्रोडक्ट को लेना चाहिए। तो उसके बाद 100 एम एल प्लस 50 एम एल इसमें मुझे एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो टोटल हो गया 150 एम एल की ये बॉटल है और इसका प्राइस फोर फोर नाइन रुपीज़ है। लेकिन यहाँ पे हमारे Amazon का स्टोर है जहाँ से मैंने ली है, तो मुझे ये टू थर्टी रुपीज़ की मिल गई थी। तो इसकी जो एम आर पी है, ओ, एम आर पी क्या की, इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो 2023 तक है, तो काफ़ी अच्छी मैन्युफैक्चरिंग डेट है इसकी। तो गाइस इसमें सारे आपको इसके इंग्रेडिएंट्स, hwo to use और इसके सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। तो चलिए अब हम इसे use कर लेते हैं और इसके बारे में और मैं आपको जानकारी देता हूँ थोड़ी सी। तो गाइस ये आपको मैंने बता ही दिया, ये मेड इन इंडिया है। इसमें कोई भी सिलिकॉन, पैराबीन और मिनरल ऑयल्स नहीं एडेड हैं। ये हंड्रेड परसेंट वीगन भी होते हैं सारे प्रोडक्ट जो होते हैं Wow के, ठीक है गाइस। और ये सारे प्रोडक्ट किसी भी एनिमल्स पे टेस्टेड नहीं होते। इसकी ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए ना आपको इसकी ऑफिशियल ऐप पे जाकर इसे चेक करना होगा। और अगर जो इस बॉक्स पे मैंने आपको दिखाया था ना, एक बार कोड भी था, अगर आप उस बार कोड को स्कैन करोगे ना तो आपको नेक्स्ट प्रोडक्ट पे डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो 150 एम एल की मुझे ये पैकेजिंग पड़ी है और ये सारी स्किन को सूट करते हैं। तो इस तरह का ब्रश होता है गाइस और इस पे ये कैप लग जाता है, जैसे कि डस्ट वगैरह या कोई और कई बार कोई जानवर वगैरह भी आ जाता है, जैसे छिपकली वगैरह गर्मियों में बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े हो जाते हैं इधर उधर से, तो वहाँ से आपको प्रोटेक्ट कर देगा ये इसकी जो कवर है। तो इतना सॉफ्ट था ना गाइज़, मुझे ये प्रोडक्ट, ये देखो इसको ये पंप करने से ना ये foaming से बाहर आएगी और इतना अच्छा, इतना अच्छा ये काम कर रहा था ना, मुझे बहुत अच्छा लगा। जितने भी आपके पोर्स होंगे ना वो आप बिल्कुल क्लीन कर देगा। ज़्यादातर जैसे मैं makeup कर लेती हूँ, हम अपना Face wash कर, Face wash करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा मतलब इतना क्लीन जितना मर्ज़ी हाथों से कर लीजिए इतना नहीं होगा जितना इसने किया। मैं makeup करने के बाद ना मैंने Face को wash कर लिया था सिंपल, लेकिन फिर मैंने दोबारा से ना इसके साथ मैं क्या ट्राई करके देखती हूँ। आप मानोगे नहीं, उस इस जो ब्रश है ना इस पर काफ़ी सारा makeup बाद में भी उतर आया। तो मैं, मुझे बहुत अच्छा लगा कि इसका ब्रश ना थोड़ा सा स्किन स्किन सा हो गया। तो मैंने सोचा यार इसने तो मेरे पोर्स से भी makeup निकाल दिया, तो मुझे ये काफ़ी लगा, अच्छा लगा। <laughs> तो देखिए मैंने नाक के आसपास अराउंड जो हमारे छोटे छोटे से दाने से भी हो जाते हैं ना, तो उसे भी लिप्स पे जो हमारी डेड स्किन होती है, हमारी नेक के एरिए पे जो डार्कनेस हो जाती है, तो उसको रिमूव करने के लिए बहुत अच्छा है। और मैं इसे रेगुलर use कर रही हूँ, मुझे पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं इसे use करते हुए, उसके बाद ही मैंने ये वीडियो डाली है। तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा गाइस, मुझे पसंद आया। मैं ना सोच रही थी, वैसे इस पर लिखा हुआ है कि इसका रिफ़िल भी मिलता है अगर आपने दोबारा से इसे use करना हो तो मैं तो डेफिनेटली लूँगी, लेकिन अगर अदरवाइज़ हमने आ, कोई और Face wash इसमें डाल के use करके देखें तो क्या ये ऐसी foaming foaming सी बाहर निकालेगा। मैंने ना ये एक एक्सपेरिमेंट करके देखूँगी मैं इसकी बॉटल के साथ। लेकिन WOW के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं गाइज़। मैंने इसके जो आ, क्या कहते हैं वो शैम्पू वगैरह भी use करके देखे हैं, वो भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे, मुझे तो सूट कर रहे थे। तो ये देखिए अच्छे तरीके से मैंने अपने सारे Face को क्लीन कर लिया, बहुत ही बढ़िया काम कर रहा था। तो फिर मैंने उसे wash कर लिया। wash कर इसे लगाने से पहले ना आप थोड़ा सा अपना Face को वेट कर लो, उसके बाद ही मतलब कि ये प्रोडक्ट लगाओ। तो इसे लगाने के बाद ये हो गया मेरा डन। तो मुझे काफ़ी अच्छी स्मूथ सिल्की, मैंने आपको ना ऐसी दिखाई है, मैंने कोई प्रोडक्ट अप्लाई नहीं किया, ना ही मैंने कोई क्रीम अप्लाई की है, मैंने सिर्फ Face wash किया और मैंने दिखाया। तो thank you for watching, like करना मत भूलिएगा।